CAA से आखिर आम आदमी की जिंदगी कैसे बदल जाने वाली है इसलिए आज इस वीडियो को आप आखिर तक इत्मिनान से जरूर देखेगा क्योंकि आज आज आपके वो तमाम सवाल जो CAA से जुड़े हुए हैं उन सभी सवालों का जवाब मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ अब सबसे बड़ा सवाल ये कि आखिर CAA है क्या नागरिक्ता संशोधन कानोर जिसे केंद्र सरकार ने साल 2019 का वो वक्त था जब संसद में पास किया था अब इस बिल का उदेश है पाकिस्तान, बांगलादेश और अफगानिस्तान से आए छे समुदायों जिसमें हिंदू, इसाई, सिख, जैन, बौध और पार्सी शामिल है इनके शरणार्टियों को भारत की नागरिक्ता देना है वैसे इस बिल में मुसलिम समुदाय को शामिल नहीं किया गया और इसी मुद्दे पर जो राजनितिक पार्टियां थी उनकी तरफ से जबरदस विरोध किया जाता रहा है समय समय पर अब मैं आपको ये बता दू कि तीन साल पहले जब संसद में ये संशोधन कानून पास हुआ था तो इस पर पूरे देश में एक तीखी प्रतिक्रिया और विरोध भी देखने तो मिला था सियासी पार्टियों ने भी इसका विरोध किया लेकिन सरकार ने इसे लेकर ना केवल इस्थती सपष्ट की बलकि इस कानून को लेकर जवाब भी दिये है अब हम ये जानते हैं कि आखिर ये बिल और इसे लेकर सरकार का क्या कहना रहा है और कैसे ये स्चुनाव से पहले लागू होने वाला ये भी तेह है सवाल अब आपके मन में जरूर ये होगा कि आखिर नागरिक्ता संशोधन कानून है क्या ये मैं आपको बताती हूँ ये कानून किसी को भी नागरिक्ता से वंचित नहीं करता है ये किसी को नागरिक्ता बलकि देता है और ये केवल उन लोगों की श्रेणी को संशोधित करता है जो नागरिक्ता के लिए खास तोर पर आवेदन कर सकते हैं अब ऐसा उन्हें आवेदन यानि जो आवेदन करने वाले हैं उन्हें अवैत प्रवासी की परिभाशा से छूट देकर करता है कोई भी व्यक्ति जो की हिंदू, सिख, बौध, जैन, पार्सी या इसाई समुदाई से तालुक रखता हो और अफगानिस्तान, बांगलादेश या पाकिस्तान से हो जो की भारत में 31 दिसंबर 2014 को या इससे पहले प्रवेश कर चुका हो और जिसे केंद्र सरकार के द्वारा पासपोर्ट, अधिनियम, 1920 की धारा 3 की, उपधारा 2 के खंड, सह या विदेशी अधिनियम, 1946 के प्रावधानों के आवेदन या उसके ही अंतरगत किसी बिनियम या आदेश के तहर छूट दी गई हो, अब मैं आपको ये भी बता दू कि इस छूट के लिए कानूनी धाचा 2015 में ग्री मंत्राले की तरफ से जारी दो आधिसूचनाओं में पाया जाता है, वो क्या है ये भी मैं आपको बताती हूँ, सबसे पहले जानिये कि चार जो 2014 से पहले धार्मिक उत्पीरन की आशंका से भारत में प्रवेश कर गए थे तो ये उनके लिए है, अब एक सवाल आपके मन में जरूर इसके बाद ये होगा कि आखिर नागरिक्ता कानून जो है, वो करता क्या है, ये मैं आपको बताती हूँ, ये कानून उन्हें खुद ब अब साबित इसमें ये भी करना होता है कि वो अपने देश से धार्मिक उत्पीरन के कारण ही भाग कर अपने देशों से वो यहां आ गए थे, अब उन भाशाओं को भी वो बोलते हैं जो सविधान की आत्वी अनुसूची में शामिल है और नागरिक कानून 1955 की तीसरी शर्णार्थियों को आखिर वीजा भारत की तरफ से कैसे जारी किया जाता है जो शर्णार्थी पात्रता नहीं रखते यानि कि धर्म के बगेर भी वो भारत को जो शर्णार्थी नीती के साथ सुरक्षित रहते रहेंगे अब आपको मैं बता दू कि शर्णार्थियों को भ बहुत सारे ऐसे शर्णार्थी हैं जो आराम से रह रहे हैं। सरकार का कहना ये है कि ये कानून मुस्लिम शर्णार्थियों को कवर नहीं करता। क्योंकि हमारे इस्तिती ये है कि जब हलत उनके लिए सुरक्षित हो जाएगी तब शर्णार्थी अपने घर वापस लोट सकते हैं और लोट जाना चाहिए ये भी इसमें कहा जाता है अब एक और बड़ा सवाल ये भी है कि भारत शर्णार्थियों को वीजा आखिर देता कैसे है तो ये भी जान लीजेए भारत की हमेशा की नीती गैय समावेश की थी इस सरकार के होने से बहुत पहले से ही कुछ देश विशेश तौर पर समधानिक तौर पर इसलामी राष्ट रहें अब वहाँ का जो आधिकारिक धर्म है वो इसलाम है जबकि कुछ मुस्लिम भाग कर भारत में आते हैं वो अपने देशों में जुल्म और अत्याचार के हालत के चलते वहाँ से भाग कर भारत आ हैं अब इस बात का कोई मतलब नहीं बनता कि उन्हें नीती दृष्टिकोन के अनुसार न्यूट्रिलाइस कर दिया जाए अब एक सवाल ये भी है कि गैर मुसलिम शर्णाथियों के लिए आखर दिक्कते क्या हैं गैर मुसलिमों के लिए पडोसी देशों में समधानिक जबकि मुसलिमों को अलग-अलग केस के तौर पर यहां पर लिया जाता है अब उधारन के तौर पर जैसा हमने सीरिया, अफगानिस्तान इस तरह के कई सारे देशों से आने वाले मुसलिमों के लिए किया भी है एक बड़ा सवाल ये कि रोहिंग्या मामले को सरकार किस तरह से ले रही है, तो ये भी जाने कि बर्मा के इस्सिति ये है कि रोहिंग्या वास्तविक तोर पर अब विभाजित भारत के समय भारत आये थे, तब जबकि ब्रिटिन ने बर्मा पर कबजा कर लिया, अब इसलिए बर्मा उन्हें अपने जातिये ग्रुप और योग्ये अगर भारत रोहिंग्या को भारत में नियूट्राइज का अधिकार दे देता है तो ये बर्मा के साथ साथ हमारे नाजुक विवाद को अपसेट कर सकता है भारत में रोहिंग्या को शर्णाथी प्रोटेक्शन और साथी लॉंग टर्म वीजा मिला हुआ है लेकिन वो भी और सकतर रोहिंग्या को शर्णाथी लॉड़ भी अधिकार बाद कि साथ है ये उसलिए रगार बहारे लॉटे पिले प्लेग लॉटेजग कर सकता है ये बहारे नादीन और साथ है ये इसक्शन और सन्स्वान